नमस्कार विद्यार्थियों, आप सभी का आपके अपने YouTube channel Rpsc with Naveen Saini में स्वागत है। विद्यार्थियों, सबसे पहले आप सभी को हैप्पी दिवाली। ठीक है, आज दिवाली के दिन भी हम वीडियो रिकॉर्ड कर रहे हैं। क्यों? क्योंकि पढ़ने वाले विद्यार्थियों के लिए आ, उनकी जो तैयारी है वही दिवाली है। ठीक है, नहीं अपने तो हर रोज़ दिवाली रहती है, हर रोज़ पढ़ते हैं। तो चलिए भाई, बिना पढ़ाई कौन सी दिवाली, तो शुरू करते हैं। तो राजस्थान सरकार की प्रमुख योजनाएँ हैं, उनके बारे में अपन आज अध्ययन करेंगे। नंबर फर्स्ट है मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना। विभिन्न प्रकार की जो लेटेस्ट योजनाएं चल रही है ना, उनके बारे में। अब देखो, जो लोग अखबार पढ़ते हैं उनके लिए मतलब ये करंट का मामला बहुत ईजी रहता है। क्यों? क्योंकि वो जब चार ऑप्शन देखते हैं ना, तो उनको चार ऑप्शन में से एक ऑप्शन है वो उनका परिचित रहता है, उनको वो ऑप्शन परिचित लगेगा कि हाँ इसकी ट्यूनिंग इससे मैच हो रही है, तो उनका जो यदि वो तुक्का चलाएंगे तो भी उनके तुक्के सही जाने की संभावनाएं ज़्यादा रहती है। देखिए, मुख्यमंत्री चिरंजीवी स्वास्थ्य बीमा योजना है, ये एक मई 2021 से प्रारंभ की गई थी। इसका उद्देश्य था कि गरीब और वंचित परिवार को आ, मतलब योजना से संबंधित जो सरकारी और निजी चिकित्सालयों में जो निःशुल्क उपचार उपलब्ध करवाना। ठीक है, और शुरुआत में इसकी लिमिट रखी गई पाँच लाख के, भाई पाँच लाख तक का इलाज है वो निःशुल्क है। लेकिन एक अप्रैल 2022 से क्या किया गया कि इसकी जो पाँच लाख वाली जो लिमिट थी, उस लिमिट को बढ़ा करके उस लिमिट को बढ़ा करके पाँच लाख रुपए से कितनी कर दी, दस लाख रुपए तक कर दी। ठीक है, तो ये योजना है एक मई 2021 से प्रारंभ की थी और एक अप्रैल 2021 को इसकी लिमिट बढ़ा दी गई। इस चीज़ का ध्यान रखना, वर्तमान में दस लाख तक का इलाज इसमें फ्री है निजी और सरकारी दोनों चिकित्सालयों में। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। इंदिरा गांधी शहरी रोजगार गारंटी योजना, जैसे अपने गांव में जो मनरेगा चलती है ना, वैसे ये शहर वाले लोगों के लिए है। शहर वाले लोगों को सौ दिन के लिए रोजगार उपलब्ध करवाएगी। इसका प्रारंभ 22 मई 2022 से राज्य के शहरी क्षेत्रों की जो नगरीय निकायों की जो सीमा है उसमें निवास करने वाले जितने भी परिवार हैं जो कि कमजोर हैं, बेरोजगार हैं, उनकी आर्थिक स्थिति को सुदृढ़ करने के लिए, संबल प्रदान करने के लिए मनरेगा की तर्ज पर, जैसे मनरेगा गाँव में चलती है उसी की तर्ज पर ये योजना प्रारंभ की गई थी। और इस योजना के माध्यम से क्या होगा कि जो शहरी क्षेत्र है उनमें निवास करने वाले परिवारों को सौ दिन का रोजगार उपलब्ध करवाया जाएगा। और इससे सरकार पर 800 करोड़ रुपए का जो सालाना खर्च है, मतलब सालाना खर्च जो भार है वो सरकार पर पड़ेगा 800 करोड़ रुपए का। ठीक है, और इसमें जो शहरी क्षेत्र में निवास करने वाले 18 साल से लेकर के जो 60 साल की उम्र के सदस्य हैं वो इस योजना के लिए पात्र होंगे, एलिजिबल होंगे। ठीक है, जो 18 साल से लेकर के और 60 साल तक। ठीक है विद्यार्थियों, तो ये योजना है, इसके बारे में भी आप ध्यान रखिएगा। यदि आप वीडियो को दो से तीन बार सुनते हैं तो आपके ऐसे ही तैयार हो जाएगा। अब यह है मुख्यमंत्री युवा संबल योजना 2021, ये ठीक आपके ये बेरोजगारी भत्ता है। ठीक है ना, ये बेरोजगारी भत्ता से रिलेटेड है।
ठीक है, वही योजना बेरोजगारी भत्ता वाली। इसमें ध्यान रखना कि जो मेल कैंडिडेट है उनको चार हज़ार रुपये प्रति माह और जो फीमेल कैंडिडेट है उनको चार हज़ार पाँच सौ रुपये प्रति माह भुगतान किया जाता है। तो इनका भुगतान इंपॉर्टेंट है, ये कई बार पूछा हुआ है। देखो, प्रारंभ हुई थी एक जनवरी दो हज़ार इक्कीस से। बेरोजगारी भत्ता का भुगतान पुरुष अभ्यर्थी को चार हजार रुपये प्रति माह है और जो ट्रांसजेंडर हैं, थर्ड जेंडर और महिला है और विशेष योग्यजन निःशक्त जो हैंडीकैप है, विकलांग है, उनके लिए पैंतालीस सौ रुपये प्रति माह क्या रहेगा जो भुगतान का मानदेय तय है। और बेरोजगारी भत्ता दो वर्ष की अधिकतम अवधि अथवा रोजगार पाने, मतलब या तो मैक्सिमम आपको रोजगार मिला ही नहीं तो दो वर्ष बाद ये स्वतः ही बंद हो जाएगा, या फिर आपको जब तक रोजगार ना मिल जाए या आप खुद का कोई रोजगार नहीं कर लो तब तक ये आपको बेरोजगारी भत्ता मिलता रहेगा। और इसके लिए क्या होना चाहिए, एक तो ये स्नातक होना चाहिए, मतलब B S C B A graduate होना चाहिए, वो भी राजस्थान में, राजस्थान का मूल निवासी होना चाहिए और उसके पास कोई रोजगार नहीं होना चाहिए। तो ये सब इसकी क्या है, पात्रता है। ये ये जो चीज़ें जिसके पास होगी वो इसके लिए क्या होगा, एलिजिबल होगा। ठीक है विद्यार्थियों, अब देखिए आगे अगला है मुख्यमंत्री निःशुल्क। देखो मुख्यमंत्री चिरंजीवी, मुख्यमंत्री चिरंजीवी, इसमें निःशुल्क जांच योजना है और ये निःशुल्क दवा योजना है। इसका प्रारंभ हुआ था सात अप्रैल 2013 को, ठीक है, और ये प्रारंभ हुई थी 2 अक्टूबर 2011 से, मतलब दवाएं फ्री देना 2011 से शुरू कर दिया गया, उसके दो साल बाद में जो जांचें शुरू की। तो इससे क्या होता है, ऐसे मैं पढ़ाता हूँ ना, तो इससे क्या होता है, याद रखने में आसानी होती है। तो मतलब पहले दवाइयाँ दवाइयाँ फ्री देते थे, दवा देने के दो साल बाद दे दे दवा देने के दो साल बाद क्या कर दिया गया, जांचें भी फ्री कर दी गई। ठीक है, तो राजकीय अस्पतालों में संपूर्ण उपचार उपलब्ध करवाने के उद्देश्य से जनहित के लिए यह महत्वपूर्ण स्वास्थ्य सुरक्षा योजना लागू की गई। और क्या किया गया, और ये जो निःशुल्क दवा योजना है, ये इसमें राज्य सरकार 40 परसेंट भार वहन करती है, सौ में से 40 परसेंट राजस्थान सरकार और सेंट्रल गवर्नमेंट का 60 परसेंट है। इसका उद्देश्य है राजकीय अस्पतालों में आने वाले समस्त रोगियों को आवश्यक दवा सूची में शामिल दवाएं निःशुल्क प्रोवाइड करवाना, ये इसका क्या है, उद्देश्य है। तो ये चीज़ें थी विद्यार्थी, थोड़ा साफ कर देते हैं क्योंकि वापस ये पीडीएफ जब आपको मिलती है तो इससे क्या होता है कि आपके वहाँ आसानी रहती है पढ़ने वगैरह में, ये जैसे बीच में नहीं आए तो ठीक। आगे बढ़ते हैं, अगली है आपके ये दवा हो गई। अब है घर घर औषधि योजना। कोरोना के टाइम आपको पता हो तो जो नीम गिलोय वगैरह वो क्या क्या थे, वो थी ना तुलसी गिलोय अश्वगंधा कालमेघ, ऐसी जो औषधियाँ थी उनके पौधे बांटे गए, तो वो है घर घर औषधि योजना। इसका प्रारंभ एक अगस्त 2021 से किया गया था और इस योजना की अवधि थी 2021-22 से 25-26, मतलब पाँच सालों के लिए योजना लागू है। ठीक है विद्यार्थियों, तो अब इसमें क्या होगा, इसमें पांच वर्षों में राज्य के लगभग एक करोड़ छियालीस लाख परिवारों को इस योजना के तहत लाभान्वित किया जाएगा और प्रत्येक परिवार को चार प्रकार की औषधि प्रजातियां, मतलब तुलसी गिलोय अश्वगंधा कालमेघ के दो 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 पौधे दिए जाएंगे, वो भी एकदम फ्री। ये किस लिए चला रही योजना, आयुर्वेद को बढ़ाने के लिए, कि आपके जैसे ये तुलसी वगैरह इसका काढ़ा वगैरह होता है, गिलोय वगैरह, तो उसमें क्या था कि कोरोना में एक तो इम्यूनिटी बढ़ जाएगी, ठीक है, और घर घर ये पौधे जाएंगे तो भविष्य में हम क्या करेंगे, जो एलोपैथिक दवाएं हैं उन पर कम से कम डिपेंड होकर अपन होम्योपैथिक और जो आयुर्वेदिक है उसके बारे में, उसके बारे में ज़्यादा से ज़्यादा जागरूक हों, उस पर ध्यान दें ताकि वो सेहत के लिए भी फायदेमंद है और बहुत गुणाकारी चीज़ है। तो इसको सरकार बढ़ावा दे रही है। अगली है मुख्यमंत्री बाल गोपाल योजना। तो ये बाल गोपाल है भाई, ठीक है। इस बाल गोपाल योजना में क्या है, वो दूध वाला मैटर आया है इसमें, ठीक है। तो वर्ष 2022 में प्रस्तावित है और इस योजना के तहत कक्षा एक से आठ तक के बच्चों को हफ्ते में दो बार दूध उपलब्ध करवाया जाता है। एक से पाँच तक के जो नन्हे मुन्ने बच्चे हैं उनको डेढ़ सौ एम एल और छः से आठ तक के बच्चे हैं उनको दो सौ एम एल दूध प्रोवाइड करवाया जाता है, ठीक है। अगला है शुद्ध के लिए युद्ध अभियान। ये छब्बीस अक्टूबर 2020 को ये योजना प्रारंभ हुई थी और इस अभियान के अंतर्गत सभी प्रकार की खाद्य पदार्थों में मिलावट हेतु आ, मतलब मिलावट की जांच की जाती है, ठीक है। तो ये योजना है। आगे बढ़ते हैं। अगले है मुख्यमंत्री वृद्ध जन पेंशन सम्मान पेंशन योजना। मतलब 2 अक्टूबर 2021 से ये पेंशन योजना चालू हुई। लाभ पिचहत्तर वर्ष से अधिक आयु के जो है उनको तो एक हज़ार रुपये और पिचहत्तर वर्ष से कम आयु के हैं उनको साढ़े सात सौ रुपये देते हैं। अट्ठावन वर्ष और उससे अधिक आयु के पुरुष और पचपन साल में उससे अधिक आयु की महिला को नियमों के अंतर्गत पेंशन स्वीकृत की जाती है। इसमें राजस्थान का मूल निवासी होना चाहिए और वार्षिक आय अड़तालीस हजार से कम होनी चाहिए। तो अब देखो, जिनके पहली बात यदि महिला पचपन साल की हो गई तो उसको पचपन से लेकर के पचहत्तर साल तक तो मिलेंगे साढ़ा सात सौ रुपये, साढ़ा सात सौ पिचहत्तर के बाद में मिलेंगे एक हज़ार। पुरुष यदि अट्ठावन का हो गया तो अट्ठावन से पिचहत्तर तक उसको साढ़ा सात सौ मिलेंगे और उसके बाद में पिचहत्तर से बाद में मिलेंगे उसको एक हज़ार रुपये। ये मैटर है, ठीक है। तो मतलब महिलाओं के तीन साल जल्दी शुरू हो जाती है ये योजना, पुरुषों के अट्ठावन पर और महिलाओं की पचपन पर। और ध्यान रखना वार्षिक आय अड़तालीस हजार से कम हो। अगली है मुख्यमंत्री एकल नारी समान पेंशन योजना। एकल नारी कौन होगी भाई? अठारह वर्ष से ज्यादा हो, पहले नाबालिग है तो वो इसमें कैटेगरी में आएगी नहीं। अब अठारह वर्ष से अधिक है और यदि वो विधवा हो जाती है या उसका तलाक हो जाता है, परित्यक्ता मतलब पति द्वारा त्यागी गई जो महिला है, ठीक है। तो इसके लिए क्या क्या है कि एक तो ये एक क्राइटेरिया होना चाहिए, राजस्थान की मूल निवासी होनी चाहिए, राजस्थान में ही रही हो, वार्षिक आयु उसकी भी अड़तालीस हजार से कम हो। मतलब पेंशन चाहे बूढ़ों की हो चाहे ये विधवा वाली एकल नारी वाली हो, दोनों में अड़तालीस हजार से कम सालाना आयु होनी चाहिए। इसका देय लाभ क्या है कि 18 से 55 साल की होगी तब तक तो उसको पाँच सौ रुपये प्रति माह मिलेंगे। अब 55 से अधिक होगी तो फिर वो मैटर लागू हो जाएगा वृद्धावस्था पेंशन वाला और फिर उसको साढ़े सात सौ मिलेंगे। और पिचहत्तर से ज़्यादा होगी तो एक तो विधवा है बेचारी, एक बूढ़ी होगी तो पाँच सौ रुपये ज़्यादा देके पंद्रह सौ रुपये देंगे उसको। तो ये है इसका मैटर। मतलब कोई यदि बुजुर्ग महिला है और वो विधवा भी है और वो पिचहत्तर साल से ज़्यादा है तो उसको पंद्रह सौ रुपये मिलते हैं। अगला है मुख्यमंत्री अनुप्रति कोचिंग योजना। तो ये तो कोचिंग करने वाले सभी बालकों को ध्यान में है। इस योजना में अनुसूचित जाति, जनजाति और अन्य पिछड़ा वर्ग, अति पिछड़ा वर्ग, अल्पसंख्यक और आर्थिक रूप से कमजोर वर्गों के विद्यार्थियों को शामिल किया गया है और जिनकी परिवार की वार्षिक आय आठ लाख रुपए प्रतिवर्ष से कम हो, तो इससे कम ही है लगभग सभी की, ठीक है। तो इसको आप ध्यान रखना, आठ लाख रुपए वाला। इसका लाभ एक साल के लिए मिलता है, ये चीज़ भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। एक अप्रैल 2022 से अनुप्रति कोचिंग योजना में लाभार्थी अभ्यर्थी की संख्या दस हजार से बढ़ाकर कितनी कर दी गई, पंद्रह हजार। पहले टॉप दस हजार स्टूडेंट को ये मिलती थी एक साल के लिए, ठीक है। और जिनकी परिवार की आय आठ लाख रुपए सालाना से क्या हो, कम हो।
लेकिन अब इनकी जो संख्या है टॉप पंद्रह हज़ार स्टूडेंट को मिलेगी। तो इसकी जो एक अप्रैल 2022 से इसकी लिमिट बढ़ा दी गई, तो इसको भी आप ध्यान में रखना। अगला है I am शक्ति उड़ान योजना। I am शक्ति उड़ान योजना, इसकी प्रारंभ तिथि अठारह दिसंबर 2021। फुल नेम है इसका इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना। इसमें क्या होता है, दूर दराज के गांवों में 10 वर्ष की बालिकाओं से लेकर 45 वर्ष तक की महिलाओं के लिए नियमित रूप से निःशुल्क सैनिटरी नैपकिन है वो इसको मतलब बांटा जाता है। तो 10 से 45 तक है, क्योंकि 45 के बाद तो वैसे भी जो मीनोपॉज वगैरह हो जाता है तो इसमें इन चीज़ों की ज़रूरत नहीं रहती है। तो मतलब 45 तक क्या होता है, इसमें सैनिटरी नैपकिन है वो बांटे जाते हैं। तो देख लो अपने मतलब कि राजस्थान में आज के दिन भी आप ये समझो कि आज़ादी के लगभग पचहत्तर वर्ष बाद भी अपने जो स्टेट की ये हालत है कि सैनिटरी नैपकिन तक तक बांटने पड़ते हैं, तो अब सोच लो, है कि नहीं। आगे देखो, राजस्थान कृषि प्रसंस्करण कृषि व्यवसाय, और ये थी I am शक्ति उड़ान योजना, ठीक है ना। अब है इंदिरा महिला शक्ति उड़ान योजना, पूरा नाम ध्यान में रखना। राजस्थान कृषि प्रसंस्करण और कृषि व्यवसाय और कृषि निर्यात प्रोत्साहन योजना 2019 से इसका प्रारंभ है वो 17 दिसंबर 2019 से हुआ। अवधि है वो 31 मार्च 2024 तक मान्य है ये योजना, ठीक है ना। और इसमें food safety and standard authority of India एवं आयातक देशों द्वारा निर्धारित खाद्य सुरक्षा एवं स्वच्छता के मापदंडों की पूर्ण पालना करने के लिए कृषि उद्योगों की सहायता करना। तो ये तो कोई खास नहीं है, बस इसको ध्यान में रख लेना, एक योजना थी तो बीच में अटका दी है ना। तो चलिए विद्यार्थियों, ये योजना वाला टॉपिक होता है आज अपना कंप्लीट। योजना इज कंप्लीट, योजना कंप्लीट हो गई है, ठीक है ना। अब जो नेक्स्ट अपन और पढ़ेंगे इसके आगे, तो आज की क्लास को अपन यहीं पर समाप्त करते हैं। अगेन आप सभी को हैप्पी दिवाली, दिवाली का राम राम। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।